बहुत सारे लोगों का सवाल है, बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल चल रहा है, सोशल मीडिया भी आप खंगालेंगी तो लाखों सैकड़ों की संख्या में ये सवाल उठ रहे हैं। ये नया फैशन जो ट्रेंड आप भी बता रही थी उसी में थोड़ा एड ऑन कर दूं कि ऐसी पुलिस की तैयारी क्यों नहीं होती कि अगर मस्जिद से ताजिया निकल सकता है तो मंदिर से ताजिया निकल सकता है तो मस्जिद से शोभा यात्रा क्यों नहीं निकल सकती? रॉ या इसरो का वो कार्यालय थोड़ी है जहां गुप्त सूचना होती है या संवेदनशील इलाका हो। पुलिस को अपनी तैयारी करनी चाहिए और उस तैयारी के मद्देनजर लोग बाहर निकलें, सब कुछ सुनिश्चित करें। पुलिस प्रशासन सरकार का कर्तव्य क्यों है? पुलिस को सैलरी भी इसलिए मिलती है, लेकिन इसके पीछे क्या आपको लगता है कि कुछ साजिश हो सकता है? इस सुलगते सवाल जो खड़े हो रहे हैं।
तुलना करके वो यही बता रहे थे, दो सालों की तुलना करके यही बता रहे थे कि आपको मालूम है कि एक स्ट्रेच अगर नोटोरियस है वहां पर होती है इस तरह की चीजें, और शोभा यात्रा यहाँ पर सालों साल से निकलती आई है, कोई पहली बार ऐसा नहीं है कि कोई ट्रेडिशन यहाँ पर नया शुरू हुआ था।
बिल्कुल
रामनवमी के मौके पर शोभा यात्रा होनी थी, रूट हर जगह मार्क थे पूरे में। मैं आपको अगले हिस्से में आगे अब यहाँ से जाकर दिखाऊंगी वो हिस्सा जहां पर पूरे में होर्डिंग्स पोस्टर्स लगे, लगे हुए हैं, और आपको मालूम है किस इलाके से होते हुए ध्वज लगे हुए हैं धर्म के, तो उनको आपको पता है कि उसी हिस्से से होकर निकलना है। अब आपको मालूम है कि एक स्ट्रेच प्रॉब्लमेटिक एरिया है, पिछले साल आपने वहां पर पुलिस लगा ली, इस साल क्यों नहीं लगाई? तो ये चीजें तो लोगों के मन में सवाल उठेंगी और उठने भी चाहिए। तो एक तरह से खारिज कर देना ऐसे कि नहीं ये तो नया ट्रेंड है या फिर हमें नहीं मालूम था या फिर हथियार लहराए गए इसलिए ये चीज हुई। टकराव की शुरुआत कैसे हुई उन सब चीजों की तह तक जब तक कोई नहीं जाएगा, जब तक ये नहीं समझ में आएगा कि इसके बीज कहां पर पड़े हैं, तब तक फिर आप उस उस चीज को ट्रीट कर नहीं सकते हैं, या तो फिर आप करना ही नहीं चाहते हैं। हो सकता है कि आप चाहते ही ना हो कि इसका कोई नतीजा निकले, और इसीलिए अगर ये सवाल उठ जाते हैं कि आ, सियासत कहीं इसमें तो नहीं होती, तो क्या गलत अगर इस सवाल में हो जाता है। इस तरह की चीजें हो रही हैं और वो प्रत्यक्ष यहाँ पर नजर आ रही हैं।
बिल्कुल, और आप जो तमाम जो तस्वीरें दिखा रही हैं वहां पर ये सब कुछ बयां हो रहा है। बस को आग के हवाले कर दिया गया, कई गाड़ियों को आग के हवाले कर दिया गया, कुछ लोग मारे गए हैं, बहुत सारे लोग जख्मी हैं, उनकी हालत नाजुक है, बीएचयू ट्रांसफर, ट्रांसफर कर दिया गया उनको। लेकिन और लोग वहां पर क्या कह रहे हैं? पलायन की भी कुछ सूचना मिली थी, घर बार छोड़ने पर मजबूर हैं वहां के कुछ स्थानीय लोग, ये भी जानकारी आ रही थी, डरे हुए हैं, खौफ में।
यहाँ के लिए यहाँ के लिए पलायन की बात नहीं आई थी, हालांकि जिस हिस्से के लिए रोहित जिस हिस्से के लिए आई थी उसका भी खंडन प्रशासन की तरफ से कर दिया गया।
जी बिल्कुल बिल्कुल ये घटना जो पलायन की जो कुछ खबरें आई थी, हमने कल देखा कुछ तस्वीरें, कुछ परिवार जो है घर में घरों में ताला लगाकर अपना सूटकेस बक्सा जो भी उनको मिल रहा था लेकर जा रहे थे।
रोहतास
तो वो पलायन की स्थिति जो खबरें चल रही थी उसका हालांकि प्रशासन ने खंडन किया है कि ऐसी कोई घटना नहीं है, लेकिन हकीकत दरअसल ये ज़रूर है कि बहुत सारे ऐसे परिवार थे जो पीड़ित थे, चाहे वो हिंदू हो या मुसलमान हो, दोनों की तरफ से हमने देखा जो पीड़ित थे वो अपने घरों को छोड़कर, घरों में ताला लगाकर जो भी उनके हाथ लगा मोटरी गठरी लेकर वो निकलकर सुरक्षित स्थानों पर जो है वो जा रहे थे। हालांकि प्रशासन नहीं मानता है कि ये पलायन की स्थिति हुई है या हालात इतने ज़्यादा बेकाबू हो गए हैं। लेकिन जो बात आप कह रही थी कि ये तस्वीरें आपको देख लीजिए ना, जो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार कह रहे हैं कोई इधर उधर कर रहा था, इधर उधर करने से ऐसी घटना घटती है। श्वेता, आप देख रहे हैं दो दो बस यहाँ जला दिए गए हैं, पूरा शहर के कई जगहों पर जो है आगजनी की गई है। तो ये सिर्फ इधर उधर की बा, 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 बात नहीं है, यहाँ कहीं ना कहीं कानून व्यवस्था का जो फेलियर है वो साफ तौर पर नजर आ रहा है। श्वेता।
नहीं, ये बहुत आसान हो जाता है ये कहना कि आप किसी के लिए ये कह दें कि कुछ नोटोरियस एलिमेंट, कोई असामाजिक तत्व नहीं।
हम्म
ये अगर इस इस इलाके में ही वो सारी चीजें हैं और करते हैं और फिर वापस जाते हैं तो है तो इसी क्षेत्र के। आप ढूंढ कर तो देखिए, आप देखिए वो पीछे मेरे जो इमारत आपको दिख रही है, जो अपार्टमेंट कॉम्प्लेक्स है एक तरह से, आप उसमें देखेंगे सारी खिड़कियां बंद हैं। आप जो जो ये बात आप कर रहे हैं ना कि लोगों से क्या बातचीत हो पा रही है, मैं अभी लोगों से बातचीत करने आगे जाऊंगी क्योंकि यहाँ पर धारा 144 लागू है जिसके तहत लोग बाहर चार से ज्यादा इकट्ठा नहीं हो सकते हैं।
हम्म जी।
तो लोग आमतौर पर आपको सड़कों से दूर ही दिखेंगे, इन इलाकों से दूर ही दिखेंगे, कहीं पर भी जमघट नहीं लग रहा है, लोगों का जमावड़ा नहीं लग रहा है। और इसी तरीके से लोग अपने दरवाजे खिड़कियों को बंद करके अपने अपने घरों में इस समय मौजूद है, क्योंकि हर, हर किसी को ये डर लगता है कि कोई अनिष्ट न हो, किसी तरह की दिक्कत न हो। कुछ एक दो जो जो एसेंशियल्स, जो खासकर दवाई की दुकानें वगैरह हैं, वो आपको खुली हुई दिख जाएंगी, वरना पूरी सड़क पर हर जगह केवल सन्नाटा है और पुलिसकर्मियों की मौजूदगी नजर आती है, अर्धसैनिक बलों की मौजूदगी नजर आती है।